Hello students, last suggestion is in general loss of biodiversity in a region may lead to falling except पुछागे कि in general किसी पी रिजन में जब बायोडिवर्सिटी लॉस होता है इसके वज़े से जो होता है इसके बाद बाद बायोडिवर्सिटी के बाद उस रिजन पर होता है लेकिन एक जो नहीं होता वो बताने की कौनसा नहीं होता decline in plant production ये जो एक तरह से सही है कि plant का जो production है एक तरह से decline होगा क्योंकि बायोडिवर्सिटी लॉस हो रहा है तो plant का जो diversity एक तरह से वहांपे loss होगा तो वहांपे production plant production भी क्या होगा decrease होगा lowered resistance to environmental perturbation such as drought ये correct है कि जो stress वाले condition होगे जैसे की drought हुआ इन सब के लिए जो organism होगे वो उतना ज्यादा resistant नहीं हो पाएंगे उस टाइम पे तो अगे diversity जब ज्यादा होगा तब वहांपे ज्यादा resistant होगे लिगी जब डायवर्सिटी कम हो जाएगा loss of diversity के वज़े से एक तरह से उनका resistance कम हो जाएगा ये तो सही दिया है एक तो जैसे plant productivity है वह फेक्ट हो रहा है वहाँपे variation देखने में मिलेगा कि down हो जाएगा water use utilization भी अगर हम देखें वह भी क्या हो जाएगा एक तरह से वहाँपे disturb होगा इसके लाव past time disease cycle ये भी increase होने के fourth one hope you understood the mission thank you and all the best